अयांश ला मिलके सबे कोई गोहार करीना, हो गोहार करीना।
जी हाँ, आप तस्वीर में देखिए, अयांश के आँख में भी आंसू आ गए। इतनी मार्मिकता गाना में है कि मैं क्या दर्शाऊं। जी हाँ, ये अयांश बाबू हैं और ये देखिए अयांश के लिए सहयोग राशि जुटाया गया है। ये देखिए कितना सारा रुपया है। ये देखिए, ये देखिए कंटेनर में, इधर देखिए नोट है। ये जो मुहिम चल रहा है बाबू अयांश को बचाने की मुहिम चल रहा है। अयांश बाबू को जो बीमारी हुई है आपको पता है, genetic स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी type 1, इस बीमारी से सामना कर रहा है। ये जो कंटेनर लेके पूरे जो शहर में घूमा जा रहा है, कुछ युवा लोग आए हुए हैं, थोड़ी मैं जानकारी दे दूँ आपको। ये जितने युवा लोग हैं बिहार के लखीसराय जिला के बंसीपुर के रहने वाले हैं। ये लोग गली गली घूमकर इतना जमा किए हैं अयांश बाबू के लिए। बारी बारी से हम जानेंगे कि इस मुहिम के पीछे क्यों लगे हुए हैं। सबसे पहले आप बताइए, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम सर रविकांत कुमार उर्फ जद्दू जोशीला हुआ। और जहाँ तक की बात है सर, इस मुहिम को आगे करने के लिए सबसे बड़ा योगदान हमारे आप लोग Janmanch News देवेंद्र भैया, और इस सबसे बड़ा योगदान है कि हम अयांश बाबू को ज़िंदगी के बचाने के लिए इस मुहिम को चालू किए थे। और हम लोग अपने माता-पिता से आशीर्वाद लेकर के, मन से आशीर्वाद लेकर के इस बच्चे को बचाने के लिए हम लोग लखीसराय में विद्यापीठ से लेकर के दलपट्टी से लेकर के आप लोग कोर्ट तक हम लोग पैदल मार्च किए हैं और अयांश बाबू को ज़िंदगी बचाने के लिए इस मुहिम को आगे बढ़ाए हैं। तो गली गली हम लोग अयांश बाबू की ज़िंदगी के लिए हम लोग थोड़ा सा पैदल और डोनेशन मांगते हुए मैं पूरा लखीसराय में पैदल मार्च किया हूँ। और हमारे सहयोगी भी बहुत सारे लोग जितने भी हैं काफ़ी मदद किए थे। जहाँ तक की बात है, ये बच्चे अयांश बाबू हम लोग के दिल में इतने बसे हुए हैं, इनको बचाने का हम लोग का यही दायित्व है कि हम इस मुहिम में कहते हैं कि पूरा बिहार नहीं पूरा देश इस मुहिम को आगे बढ़ाएं और अयांश बाबू को ज़िंदगी बचाने के लिए सफल बनाएं।
जी हाँ, मैं तस्वीर आपको दिखा नहीं चाह रहा था, लेकिन क्या करें, अयांश बाबू के खाते में अभी तक मात्र 6 करोड़ तक ही धनराशि पहुंचा है और हमें 16 करोड़ तक पहुंचना है। यानी 6 करोड़ का सफ़र और अब 16 करोड़ का सफ़र, बस 10 करोड़ का फासला रह गया। और इस तरह से मुमकिन हो रहा है अयांश बाबू के लिए 16 करोड़ की धनराशि। आपका नाम क्या हुआ?
अनमोल कुमार।
जब आप सहयोग राशि जुटाने के लिए पूरे लखीसराय में घूम रहे थे, कोई परेशानी भी हो रही थी?
नहीं सर।
कुछ परेशानी नहीं हो रही है? जी हाँ, इनको परेशानी नहीं हो रही है, लोग सबको पता है अयांश नाम का मोहताज नहीं है। आपका नाम क्या हुआ?
लकी कुमार।
लकी जी, ये बताइए अयांश के पास क्यों आ गए हैं आप?
अयांश अयांश के जैसा मेरे घर में भाई है इन इन अथी देखे थे इसका वीडियो जब तो दिल से रोना आ गया था इसीलिए हम भी कुछ सहयोग करने के लिए मांग मांगने गए थे।
ओ, जब आपका इनका वीडियो देखा अयांश बाबू का तो रोना आ गया। बात सही है, ये शरीर इनका काम करना धीरे धीरे बंद कर देगा। इसको सुई चाहिए सोलह करोड़ रुपया का, किसी को भी रोना आ जाएगा। आपका नाम क्या हुआ?
मनीष कुमार।
ये बताइए मनीष जी, जब बच्चे को आपने देखा टीवी या मोबाइल पर कैसा महसूस हुआ था?
सर हमको लगा कि हम भी कुछ डोनेट करें, ठीक है, कुछ किया जाए अयांश के लिए और हम लोगों ने एक टीम बनाया मतलब हम लोग मतलब मिलके कि चलो कुछ डोनेशन हम लोग इकट्ठा करते हैं, फिर अयांश जो कि एक बहुत छोटा बच्चा हम लोग इससे आके अभी मिले, बहुत अच्छा लगा मिलके। फिर हम लोग डोनेशन इकट्ठा किया और हम आपके सामने है जो लेके आए हैं।
जी जी, ये ये बताइए आप, आपका नाम क्या हुआ?
विशाल कुमार।
ये इतना जो भारी उठा के कैसे लेकर आए, इतना भारी है ये?
सर क्या बताएँ आ गए लेके किसी तरह।
अयांश लेके ही आया है हम लोगों को।
अयांश का जिनका ज़िंदगी बचाना है।
अयांश का प्यार ही सर सबसे पहले कहा जाता है कि कोई चीज़ मंजिल दूर नहीं होती है।
हम्म हम्म
अगर लोग ठान ले, हम उस 16 करोड़ को नहीं देखे थे, सबसे पहले देखे थे हम अयांश बाबू का ज़िंदगी।
हम्म जी
अगर अयांश बाबू को ज़िंदगी बचाने के लिए हम जितना तपस्या, कठिन तपस्या किए हैं, पूरे आज जो जो दो दिन से मुहिम चला था, पैदल बारिश की बूंदें भी हमारे शरीर पे, तन पे पड़ रहा था, उसके साथ भी हम लोग चले। और आज जो कि दो दिन का मुहिम चला लखीसराय में, अगर टोटल टाइम अगर करें जितना मांगने का, सिर्फ हमको लगता है दोनों दिन मिला करके दस घंटा हुआ था। ऐसे छत्तीस घंटा हम सच तक को इसलिए बताया कि जो दिन गुजर गया उसी को भी मैं जोड़ा था, और वही दस बारह घंटा में। और आज जब हम लोग अपने घर बंसीपुर स्टेशन से चले थे, पूरे ट्रेन में जिस तरह से डोनेशन मांगा जाता है, किसी व्यक्ति को परेशानी में ना डालते हुए, लोगों से कुछ ऐसा नेगेटिव सोच भी आया था लोगों का कि अयांश एक इस जाति का लड़का है तो आप लोग क्यों मांगते हैं। बस हम उन्हीं से यही दरख्वास्त करना चाहेंगे कि जहां किसी की जान बचाने की बात होती है वहां धर्म और जाति मजहब नहीं पूछा जाता है। बस हम लोग का आंख में प्यार और दिल में यही जुनून था कि हम अयांश बाबू को ज़िंदगी बचाएं, इसलिए हम उस मुहिम को चलाने के लिए अपने स्वर से कुछ गा गा करके हम अयांश बाबू के लिए डोनेशन मांगे थे।
जी। देख सकते हैं कि किस तरह से अयांश के लिए धनराशि जुटाया जा रहा है। यही भाई साहब जो गाना गा रहे हैं, इनसे सुनते हैं कि आप थोड़ा सा जिस तरह से आप डोनेशन मांग रहे हैं गाना गा गा कर, प्लीज़ गा के सुनाएं।
सर, सबसे पहले जब अयांश की बारी आई थी, हम लोग पोस्ट देखे थे, बस मैंने तुरंत फ़ोन किया प्रिंस प्रियदर्शी जो राइटर हैं उस भैया को कि भैया अयांश के जीवन के लिए हम लोग कुछ गुनगुनाना चाहते हैं, ताकि उस गाने के ज़रिए से मुहिम में जो भी डोनेशन हो, ताकि सभी को दिल में यही लगे कि अयांश बाबू को ज़िंदगी बचाना है। और उन्होंने मुझे एक थोड़ा सा लिख करके दिया और मैं उसको आ करके पटना गा करके गए थे और उसी गाना के ज़रिए मैंने डोनेशन मांगा था। और गाने इस प्रकार से है। मांगीला भीख हम हथावा पसार के, मुसीबत में बाटे है बेटा घर परिवार के। मांगीला भीख हम हथावा पसार के, मुसीबत में बाटे है बेटा घर परिवार के। आंचल सुना न होके हम गोहार करीना, आंचल सुना न होखे हम गोहार करीना। जीवन पाबे धन दे उपकार करीना, अयांश ला मिलके सभे कोई गोहार करीना, हो गोहार करीना। जीवन पाबे धन दे उपकार करीना, अयांश ला मिलके सभे कोई गोहार करीना, हो गोहार करीना।
जी हाँ, आप तस्वीर में देखिए, अयांश के आँख में भी आंसू आ गए। इतनी मार्मिकता गाना में है कि मैं क्या दर्शाऊं, कितनी भावुकता है, कितनी क्या है। और इस तरह से बाबू अयांश को बचाने के लिए प्रयत्न किए जा रहे हैं। और आप तस्वीर भी देख लीजिए, गाना गा गा के पैसा जुटाया गया और कंटेनर में पैसा भरा हुआ अयांश के लिए। प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सकता है वायरल कीजिए, देशवासियों तक पहुंचाइए कि अयांश की मुहिम कितनी तेज हो चुकी है। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।